दोस्तों बात करें तो ये है iQOO Z5। अब देखा तो इस फोन को मैंने कुछ समय तक यहाँ पे यूज़ किया है और ओवरऑल यहाँ पे मैं उसका एक फुल रिव्यू देने वाला हूँ, जिसमें यहाँ तक कि आपको उसके प्रोज भी बताए जाएंगे लेकिन कॉन्स भी बताए जाएंगे, ताकि किसी को अगर परचेज डिसीजन लेना ना वो अच्छे तरीके से ले सके और वो समझ जाए कि फ़ोन के अंदर क्या चीज़ें अच्छी है क्या चीज़ें अच्छी नहीं है। वीडियो अगर आप लोग को पसंद आए लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तो यहाँ पे सबसे पहले बात करते हैं आखिर फोन के अंदर क्या चीज़ है। तो फोन के अंदर दो चीज़ें यहाँ पे काफ़ी तरीके से बनाई गई है। वो है सबसे ज़्यादा तो पावरफुल जो है फोन वो यहाँ पे आपको देखने को मिलता है और साथ ही साथ value for money है। लगभग ट्वेंटी फोर थाउजेंड रुपीज़ कीमत देखने को मिलती है इसके इस eight G B one twenty eight G B की, जो कि मेरे हिसाब से सही है। और उसके अंदर इन्होंने वन थाउजेंड रुपीज़ का अमेजन का ऑफर है और उसके बाद एडिशनली दो हज़ार रुपये ऑफ कर रहे हैं क्रेडिट कार्ड डेबिट कार्ड के ऊपर किसी भी कार्ड का यूज़ करके। तो उस हिसाब से अगर हम देखें तो ट्वेंटी वन थाउजेंड की रेंज तक ये जो फ़ोन है वो आ जाता है और उस हिसाब से एक किसी को अगर एक पावरफुल या बेस्ट परफॉर्मिंग फ़ोन चाहिए उसके अंदर हो जाता है। अब ऐसा क्यों? क्योंकि यहाँ पे आपको स्नैपड्रैगन सेवन सेवन एट जी देखने को मिल रहा है, जो कि मैं बोलूँगा एक काफ़ी एफिशिएंट प्रोसेसर है और गेमर्स को ध्यान में रख के बनाया गया है। इसके साथ ही जो रैम और स्टोरेज यूज़ की गई है वो भी इस प्राइस रेंज में आपको वैसी देखने को नहीं मिलती। L P D D R five RAM है और U F S three point one storage है। ये रैम स्टोरेज का कॉम्बो और सेवन सेवन एट जी का जो कॉम्बो जब मिलता है ना तो परफॉर्मेंस अच्छी देता है। इवन बात की जाए तो स्नैपड्रैगन एट फिफ्टी फाइव जो कि टू थाउजेंड नाइनटीन का फ्लैगशिप प्रोसेसर था उससे भी आप इसे थोड़ा सा आगे से प्लेस कर सकते हैं। तो उस लेवल की परफॉर्मेंस यहाँ पे आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं और नया प्रोसेसर तो सॉफ्टवेयर का सपोर्ट भी नया मिलेगा। इसके साथ ही बात किया तो यहाँ पे एक बड़ी वेपर चैम्बर कूलिंग लगाई है इन्होंने, तो वो भी सही है। और इसलिए मेरे को लगता है कि शायद गेमर्स को टारगेट करने के लिए बनाया गया है, क्योंकि गेमर्स की जो रिक्वायरमेंट रहती है वो ये रहती है कि वो ज़्यादा से ज़्यादा गेम्स खेलें यहाँ पे और लंबे समय तक गेम खेलते रहें और उसमें उन्हें कोई प्रॉब्लम नहीं आनी चाहिए। अब यही चीज़ यहाँ पे इंप्लीमेंट करिए। कोई भी अगर गेमर इस पर लंबे समय तक गेम खेलेगा, एक तो वेपर चैम्बर कूलिंग उसकी हीट कम करेगी, प्लस यू एफ एस स्टोरेज है, L P D R five RAM है, सेवन सेवन एट जी है, तो गेमिंग की परफॉर्मेंस भी अब बेटर मिलेगी। तो अगर किसी को गेमिंग के लिए पच्चीस हज़ार के नीचे फ़ोन चाहिए एक अच्छा जिसके अंदर को प्राइस टू परफॉर्मेंस सबसे अच्छा मिले, तो ये फ़ोन उस कैटेगरी को यहाँ पे फुलफिल कर देता है। तो ये इस फ़ोन की सबसे बड़ी खास बात हो जाती है। लेकिन पूरी बातें खत्म नहीं होती। जैसे की बात करें तो इस फ़ोन के अंदर आपको android 11 देखने को मिलता है। ये फनटच ओ एस 12 बेस्ड है और इसके ऊपर मैंने ऑलरेडी वीडियो बनाया। बात किया तो फनटच ओ एस के फीचर है, कुछ हाँ ब्लोटवेयर्स मिलते हैं, उन्हें आप आसान तरीके से हटा सकते हैं। लेकिन बात की जाए तो काफ़ी तक थोड़ा सा क्लीन एक्सपीरियंस देने की कोशिश करिए। और फनटच ओ एस के बारे में बात लगी कि यहाँ पे iQOO से रिलेटेड स्पेशल मॉन्स्टर मोड डाला है, जो कि बैटरी का मोड है, जिसके अंदर मतलब ऐसे समझ सकते हैं कि हाई परफॉर्मेंस मोड है, वो इनेबल कर दिया तो फोन के अंदर आपको मैक्सिमम से मैक्सिमम परफॉर्मेंस मिलेगी। बैटरी की प्रायोरिटी कम करेगा, परफॉर्मेंस की प्रायोरिटी ज़्यादा रखेगा। नॉर्मल बैलेंस में बैटरी और परफॉर्मेंस को बैलेंस करके रखता हूँ, फिर बैटरी सेवर में बैटरी की प्रायोरिटी रहती है। ये कुछ चीज़ें यहाँ पे डाली गई हैं, लेकिन ओवरऑल देखा जाए तो काफ़ी इंप्रूव्ड है। लेकिन हाँ, ओरिजिन ओएस जो चाइना के अंदर आया था उसके जो कुछ एलिमेंट्स है वो यहाँ पे उठ उठ के यहाँ पे आ गए हैं। इसके साथ ही बात करें 64 मेगापिक्सल का सैमसंग का जी डब्ल्यू थ्री में सेंसर है, 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड है, 2 मेगापिक्सल का मैक्रो है। यहाँ मैं बोलूँगा 64 मेगापिक्सल 16 मेगापिक्सल में इमेजेस लेता है, डे लाइट के अंदर इमेज की क्वालिटी अच्छी है। और यहाँ पे एक अच्छी चीज मेरे को लगी कि इमेज प्रोसेसिंग बिल्कुल वैसी देखने को मिल रही है जैसी आपको vivo के फोन्स में देखने को मिलती है, ठीक ठीक आपको वही सारी चीजें देखने को मिल रही है। तो ओवरऑल इसकी इमेज प्रोसेसिंग क्वालिटी काफी सही है और देख सकते हैं कि आपको एक कैमरा जो है वो एक अच्छा देखने को मिल रहा है। अगर मैं प्राइस पॉइंट के हिसाब से बात करूँ तो इसके साथ ही 16 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा जो कि ऑब्वियसली होल पंच डिस्प्ले के अंदर आता है, और हाँ सेल्फी की क्वालिटी हमें बेटर देखने को मिल रही है। लेकिन बात किया तो डिस्प्ले कैसा है, डिस्प्ले के अंदर जो पैनल यूज किया गया वो किया गया I P S L C D, six point six seven inch का डिस्प्ले, वन ट्वेंटी हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट है। iQOO Z3 में वन एटी हर्ट्ज का टच रिस्पॉन्स था तो उसमें माइनर अपग्रेड देते हुए टू फोर्टी हर्ट्ज का टच रिस्पॉन्स दे दिया इन्होंने, यानी टच सैम्पलिंग रेट है। लेकिन बात है कि पैनल की क्वालिटी ओवरऑल तो मैं कहूँगा ठीक है एलसीडी के हिसाब से, लेकिन मेरे हिसाब से एमोलेड को बीट नहीं कर पाएगी, ना ही वैसे डीप ब्लैक लेवल्स देखने को मिल रहे हैं। पैनल कलर वगैरह अच्छे तरीके से दिखा देगा, लेकिन हाँ एमोलेड अगर होता तो काफ़ी अच्छी चीज़ होती, और आईपीएस है लेकिन हाँ एमोलेड जैसी क्वालिटी अभी भी यहाँ पे एक्सपेक्ट नहीं कर सकते। क्वालिटी डिस्प्ले की अगर एमोलेड होता तो मेरे को काफ़ी अच्छी लगती। इसके साथ ही जो एनईजी ग्लास होता है वो उसकी प्रोटेक्शन दी उन्होंने यहाँ पे, ये भी एक चीज़ है जो मेरे को लगता है, यानी कि इस टाइप की जो प्रोटेक्शन होती है काफ़ी बजट फोन्स पे देखने को मिलती है और इसके अंदर आपको ये चीज़ देखने को मिल रही है। इसके साथ ही बात करें तो फोन के अंदर आपको डुअल नैनो सिम का सपोर्ट देखने को मिलता है, और हाँ ये फोर जी और फाइव जी दोनों को सपोर्ट करता है, वीओ वाईफाई सबका भी है। लेकिन बात करें फाइव जी तो यहाँ पर भी कमी है कि सिर्फ फाइव जी के सिर्फ दो फाइव जी बैंड को सपोर्ट करता है। इस प्राइस रेंज में सिर्फ इकलौता फोन हो जाता है जिसमें आपको इतने कम फाइव जी बैंड देखने को मिल रहे हैं, तो ये भी एक नोटिस करने वाली बात है। लेकिन इसके साथ कुछ अच्छी बात है यहाँ पे ये कि यहाँ पे आपको प्रॉपर Stereo स्पीकर का सपोर्ट देखने को मिल रहा है, जिस पे ऑडियो क्वालिटी काफी अच्छे तरीके से लाउड हो जाती है। इसके साथ ही यहाँ पे आपको हेडफोन जैक भी देखने को मिल रहा है, वो भी काफी एक अच्छी चीज़ है जो यहाँ पे इन्होंने डाली है। इसके साथ ही सभी टाइप के सेंसर का सपोर्ट है, साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट स्कैनर दे रखा है, वो यहाँ पे काफी अच्छे तरीके से यहाँ काम करता है। और इसके साथ ही बात करें तो अराउंड 8.4 एम एम की थिकनेस और 193 ग्राम्स वेट है। ओवरऑल बात करें तो वेट बैलेंस थोड़ा सही है, और इसके साथ ही जो फोन है वो थोड़ा सा हैवियर साइड में लगता है मेरे को। लेकिन बात है कि फोन के पीछे की जो पूरी बिल्ड है, यहाँ तक कि व्हाइट कलर का डिजाइन है, देखने में अच्छा लगता है नो डाउट, लेकिन हाँ ये आपको प्लास्टिक देखने को मिलता है। इसके साथ ही चारों तरफ जो फ्रेम देखने को मिल रही है वो भी यहाँ पे प्लास्टिक है। जी हाँ, ये बात आपको नोटिस करनी है अगर आप फोन को लेने वाले हो तो। तो हाँ ये कुछ चीज़ें हो जाती हैं। लेकिन इसके साथ एक अच्छा काम किया कि यहाँ पे बड़ी बैटरी डाल दी जो कि फाइव थाउजेंड एम एच की, काफ़ी अच्छी बैटरी बैकअप देगा, लंबे समय तक गेमिंग करनी तो उनके लिए काफ़ी सफिशिएंट चीज़ हो जाती है। और 44 वॉट की जो चार्जिंग होती है वो है, वो बात अलग ही Z3 में 55 वॉट की थी, इसमें 44 वॉट है, लेकिन मेरे हिसाब से 44 वॉट भी सफिशिएंट है प्राइस के हिसाब से, क्योंकि यहाँ पे आपको फास्ट चार्जिंग और बड़ी बैटरी देखने को मिल रही है। तो दोस्तों बात किया तो ये कहानी होती है iQOO Z5 की। अब ये जो फोन है वो मिल रहा है 24,000 का अमेजन के ऊपर, एट वन ट्वेंटी एट का, जिसमें से आपका एक हज़ार रुपये तो कूपन लग जाएगा और दो हज़ार रुपये ऑफ हो सकते हैं, तो तीन हज़ार रुपये ऑफ हो सकते हैं अगर आप कर रहे तो। लेकिन फिर भी जो फ़ोन है वो ट्वेंटी थ्री तक का तो आपको देखने को मिल जाएगा। लेकिन मैं बोलना चाहूँगा कि अगर आपको फ़ोन ट्वेंटी वन तक देखने को मिलता है और अगर आपकी प्रायोरिटी सबसे बेस्ट पॉसिबल गेमिंग फ़ोन लेने की है, मतलब आपको गेम वन वाला फ़ोन लेना और ऐसा फ़ोन चाहते हो इसमें आप गेमिंग का अच्छे तरीके से एक्सपीरियंस ले पाए, iQOO एक ऐसा फ़ोन हो जाता है Z5 जिसे आप यहाँ पे ले सकते हो। यस, यही एक चीज़ है जो प्राइस टू परफॉर्मेंस मिल रहा है ना इस पर्टिकुलर प्राइस रेंज में, वो यहाँ पे आपको एक सबसे सही देखने को मिल रहा है। तो ये एक चीज़ है। इसके साथ ही बात करें प्रोज और कॉन्स की, तो प्रोज में बोलना चाहूँगा सेवन सेवन एट जी का प्रोसेसर, परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छी है, U F S three point one और L P D R five RAM देखने को मिल रही है। ये कुछ ऐसी चीज़ है जो आप इस पर्टिकुलर प्राइस पॉइंट पे किसी और फोन से एक्सपेक्ट नहीं कर सकते, तो ये एक अच्छा काम किया है। इसके साथ ही बात करें तो यहाँ पे कैमरा की परफॉर्मेंस भी काफ़ी अच्छी देखने को मिल रही है, डेफिनेटली वो एक अच्छा काम है। इसके साथ ही बड़ी बैटरी देखने को मिल रही है पाँच हज़ार एम एच की, वो एक अच्छा लंबा बैटरी बैकअप देगी, फोर्टी फोर वाट की चार्जिंग, हेडफोन जैक, Stereo speaker और हाँ जो हैप्टिक फीडबैक की क्वालिटी है वो भी काफ़ी अच्छी है। तो ये कुछ इसके प्रोज हो जाते हैं। कॉन्स में अगर मैं सिंपल सिंपल सी बात करूं, डिस्प्ले अगर इसमें आईपीएस की जगह एमोलेड होता है यार, बिल्कुल ये टोटली किलर फोन हो जाता है यार इस रेंज में। सिर्फ यही एक चीज़ लगी जो मेरे को मिसिंग है, एमोलेड देते वन ट्वेंटी हर्ट्ज का, भले साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट स्कैनर दे रहे हैं, लेकिन अगर एमोलेड मिलता फिर मज़ा आ जाता। दूसरी चीज़ 5G के बैंड्स कम है। कोई आदमी अगर अभी फ़ोन लेगा 5G सोच के तो सोचेगा जब आएगा तब चलाएगा, तो 5G connectivity का इशू हो सकता है और दो 5G band, ये एक चीज़ है यहाँ पे। इसके साथ ही बात करें तो कोई ऐसा कोई मेजर चीज़ मेरे को यहाँ लगी नहीं। देखने वाली बात है कि फनटच OS में जो अपडेट्स होते हैं वो किस तरीके से आपको देखने को मिलते हैं, ये एक देखने वाली बात होगी। और ओवरऑल बात करें तो हाँ, गेमर्स को ध्यान में रख के जो फ़ोन बनाया गया तो वो उन्होंने काफ़ी छोटी सी नीश ऑडियंस होती है उसे टारगेट किया है। जो लोग बीस बाईस हज़ार या पच्चीस हज़ार तक फ़ोन लेना चाहते हैं, उससे bgmi खेलना चाहते हैं, या फिर जो नया वाला pubg न्यू स्टेट आता है उसे एंजॉय करना चाहते हैं, तो उन लोग शायद इस फ़ोन के ऊपर यहाँ पे कंसिडर कर सकते हैं। तो अगर आप उन लोगों में से, डिस्क्रिप्शन के अंदर लिख लूँगा लिंक, वहाँ पे जाके आप इस फ़ोन को चेकआउट कर सकते हैं। और ओवरऑल बात की जाए तो परफॉर्मेंस और जो value for money और जो प्राइस टू परफॉर्मेंस मिल रहा है ना, उस केस में तो ये जो फ़ोन है ना वो काफ़ी अच्छी पोजीशन यहाँ पे हासिल कर लेता है। सो दोस्तों सारी कहानी खत्म होती है यहाँ पे iQOO Z5 के बारे में। वीडियो अगर आप लोग को पसंद है तो प्लीज लाइक कर देना, चैनल को यहाँ सब्सक्राइब कर देना। Thank you video देखने के लिए। मैं आपसे मिलता हूँ नेक्स्ट वन में। Good bye.